हम दोड़ा आगे बढ़े हैं सर्दी खासी जुकाम ये तीनों एकी फैमिली की डिसीज है और इनकी मेडिसिन भी लगबग एकी है क्या क्या मेडिसिन है इसके लिए अपने रसोई में सबसे अच्छी मेडिसिन है अपने रसोई में अद्रक अद्रक कोई दूसरे नाम में सोंट कहते है अद्रक सूख जाता है तो सोंट हो जाता है अद्रक सूख जाता है तो सोंट हो जाता है तो अद्रक या सोंट इसकी बेस्ट मेडिसिन है दूसरी बेस्ट मेडिसिन है वो हल्दी है तीसरी बेस्ट मेडिसिन सर्दी खासी जुकाम की चूना है चौधी बेस्ट मेडिसिन सर्दी खासी जुकाम की किश्मिश है पाच भी मेडिसिन सर्दी खासी जुकाम की दाल चीनी है किश्मिश मुनक्का अलेग है किश्मिश अलेग है सबसे अच्छी दवा है अध्रक हैं दूसरी हल्दी है तीसरा चूना है चौथी दाल चीनी है फिर किश्मिश है और इसमें आप मैथी दाना भी यूज़ कर सकते हैं इतनी दवाएं हमारे रसोई में हैं सर्दी खासी जुकाम के लिए और इसके साथ कुछ कॉम्प्लिमेंटरी मेडिसिन है जो में मेडिसिन के साथ मिक्स करके यूज़ करते हैं वो है काली मिर्च तुलसी का पत्ता यह कॉम्प्लिमेंटरी में मेडिसिन है अध्रक में मेडिसिन है दालचीनी में मेडिसिन है मेधी दाना में मेडिसिन है चुना उसके साथ कॉम्प्ल काली मिर्ची अब इनको यूज कैसे करना है यूज करने का तरीका अद्रक है उसका रस निकाल लीजिए अद्रक रस को निकाल लीजिए और इसमें थोड़ा शहद मिलाके हल्का गरम करके पी लीजिए ये एक तरीका दूसरा तरीका है अद्रक का रस निकाल लीजिए उसमें तुलसी का रस मिला लीजिए और हलका गरम करके शहद मिलाके ले लीजिए वो दूसरा तरीका गरम करने के बाद ही शहद मिलता है शहद बिलाके कोई चीज गरम नहीं कर सकते अगर शहद नहीं है तो गोड़ ले लीजे गोड़ भी चलेगा अब दोज कितना लेना है एक पार में एक चमच से जादा नहीं सम बिलाकर एक चमच अब आप खुद डिसाइड कर लेना सम मिलाके एक चमच अद्रक का रस तुलसी का रस और शहद तीमों मिलाके एक चमच सुबह सुबह ले लिजे खाली पेट बहुत अच्छा है एक बार दुपैर को भी ले सकते हैं जुझ लाडकर दूसरा कोई कारियो कर अच्छा सर्भी पहरी वैसी तरह से संद्थिकासी जुकाम में हल्बी का इस्तेफाल अकर सकते हैं हल्बी को सबसे अच्छा तरीका है खाने का दूद में मिलाके जो हाजारों साल से इस देश बिना बोके खाने की कोशिश करिए हो जाए तो अच्छा बिल्कुल ना जाए तो देख लीजिए थोड़ा बहुत अगर किसी कारण से दूद नहीं ले सकते या दूद उपलग नहीं तो पानी में बॉइल किया जाता है हल्दी को और लिया जा सकता है तो सर्दी खांसी जुकाम में हल्दी है पानी में ले सकते हैं और जी मातरा हमेशा चौथा चमच सर्दी खांसी जुकाम इससे जाधा लिए तो और भी अच्छा चोटे टुकडे करके दूद में बॉइल कर लीजे उसे ओर इसी हल्दी को और एक बीमारी में इस्तेमाल कर सके है आख टॉनस्याइटिस यह बच्चों इच्छ बहता जब भी विक्ट् opportunities करा तो mains अगएней्व एक ही मिनिट लगता उसको यह कहने में जो ऑपरेशन करा दो काट के निकाल दो ऐसे समझता जैसे भालतु दे दिया बगवान ने आजकल के एक तो डॉक्टर माताओं को बोलते हैं कि अपना गरभाशे काट के निकलवा दो और यह दूसरा टॉंसिलाइटिस के लिए बोलते ह ही अगर आपने निकलवा दिये तो फिर भगवान भी आपकी मदद नहीं कर सकता यह जान दिए एक बार बच्चे का टॉंसलाइटिस का आपने ऑपरेशन करा दिया और कट के निकल गया फिर जिंदगी बार उसको ना कोई दवा काम आएगी उसको उस तकलीफ के साथ ही जि है अबरोनिक है समय पोराना हो गया वह तो हल्दी को सीधा इस्तेमाल करना है ना दूद में ना पानी में सीधे हल्दी इस्तेमाल करनी है कैसे चमच में हल्दी भर लिया और मूझ इतना खुल सकता है उसमें अंदर ले जाके चमच छोड़ों दी जाए फिर लार के साथ में कि यह अंदर उतरी एक हफ़ते में तीन दिन भी आपने कर दिया तो चौते दिन से उस बच्चे के टॉंसिल हमेशा बिलिठी बजा इतना इफेक्टिव अगर टॉंसिलाइटिस क्रोनिक है तो एक्यूट है माने हाल फिलाल में हुआ है पंद्र वीज दिन महिना दो महिना तो आप उसी तरह से दूद में लीजिए इसको या पानी में लीजिए बच्चे दो तच्छे जिता हलती पौनी है जी उताब जिना में चल जाएगा पानी नहीं पीना है वो लार के साथ अंदर जाएगा पानी उनको घंटे पर तक नहीं देना और इसमें थोड़ा एक और दूसरी विमारी इसी से जुड़ी थ्रोट इंफेक्शन गले में खराश हो गई और गले में किसी तरह का इंफेक्शन है गला बैट गया है तकलिफ ऐसी है पानी भी पीने के तकलिफ हो रही है आपकी लार में गलने में भी तकलिफ हो रही है इस तरह का इंफेक्शन है आवाज भारी हो गई है यह सब के लिए यही हल्दी इस्तेमाल करना है दूद में घ गी के साथ हल्दी दूद और घी माने गाय का हल्दी दूद और घी कि एक इलास दूद रहेगा चौधा इस अंच गई रहेगा इक चम्मच भी रहेगा यह दीनों से मिक्स करके बॉइल करना है बॉइल करके खूब गरम-गरम चाए की की तरह सकते हैं शाम कोई का पीए एक बार हैं जी फिर से रिपीट करता हूं एक किलास दूद चौथाई चमच घलनी एक चमच घी घी माने गायता इसको एक दूसरे में मिलाके खुब बॉई करिए और इतना गरम हो चाय जैसा और चुस्कियां लेके पीना सिप करके अधिन नुपसान तो कुछ भी अच्छा बलागी पी सकता बस मांत्रा हलनी की थोड़ी कम कर दी जी शूगर माने चीनी है ने चीनी को तो विदा कर दी जैए थोड़ा गुड़बुड ले लिया तो चलेगा चीनी तो छोड़ी ली तो भी निकल जाएगा थोड़े दिल लग मैं और एक दवा बता चुका हूँ जो पहले से ही आपको मालूम है चूना चूने को इसी तरह से जैसे बताया हुआ है आप यूज कर लीजे तो चुकाम क्लिक कर देगा